चालो शरुवात करिए फाइनाइट दाइमेंशन मातेना अनुवादात्मग ओप्रेटर पर थोड़ाग सवालो थी जे छे फाइनाइट अंतर खास फाइनाइट अंतर छे अने आ सवाल 4 मा पोजिशन ओप्रेटर ना कॉम्यूटेटर परना सवाल अने एक फाइनाइट डिस्प्लेस्मेंट साथे अनुवाद ओपरेटर ना सवाल पण शामिल थशे ते थी सवाल मां आपणी पासे T A Exponential minus I P dot A upon H cross 6 जा P 3 dimension मां momentum operator छे ते थी आपणे इने E raised to minus I P X X लखी शकिये ठीक छे तो हूँ आ हेट ने ओपरेटर P X तरीके लखी शकूँ X A 1 position छे चोकस position P Y A Y प्लस P J A J upon H cross तो आपणने आप्यू छे के P 3 dimension मां momentum operator छे अने आर आई एक कोई चोकस दिशा मां position operator छे तो X अथवा आर एक मने X दिशा आपशे पची मारी पासे Y दिशा अने जेड दिशा होई शके छे तो चालो आपणे एक चोकस केस लखी ने शरुआत करिए जेम के आपणे पहला आराई टी आई ए नू मुल्यांकन करवूं पडशे ठीक छे अने पची आपणे परिणामनू सामान्यकरण करिए तो जेम के आपणने खबर छेके मॉमेंटम ओपरेटर पी एक्स पी आणे पीजेड एक बीजा साथे फरेचे तेथी टी एक्स टी वाई एवाई अने टीजेड तो आ टी केप ए एने हूं टी केप एक्स एक्स लखी शकू माफ करो एक केप टी वाई अने टीजेड एजेड नहीं होई तो आ ट्रांसलेशनल ओपरेटर्स पण एक बीजा साथे फर्षे तेथी ज्यारे आपने कॉम्मुटेशन रिलेशन लईए तो आपने आ संकेत वापरवो पड़े तेथी आ ओपरेटर्स एक्स वाई जेड त्रण दिशामा छे त्रण ट्रांसलेशन दिशामा जे त्रण एकसीस एक्स वाई अने जेड अने आ टी एक्स टी वाई अने टी जेड एक बीजा साथे कॉम्मुट करे छे बराबर हवे कारण के आपनी पासे आछे चालो आपने आराई टी ए आई नू मुल्यांकन करिये बराबर तेथी RITI तमने याद छे के आपने ट्यूटोरियल पांचमा आवी एकसरसाइज करी छे तेमा आपने आ जथानू मुल्यांकन करियूं छे अने याद करो आ A टाइम्स T A आई होवानू बहार आवीूं आ ते छे आपने ट्यूटोरियल पांचमा बेलव्यूं हतूं अने याद करो आपने आ रिलेशन्स ना जनरल परिणामनू मुल्यांकन करती वक्ते आ संबंधों नो उपियोग करीशूं तो आराई अने पी आई नू आराई कॉम्यूटेटर शून्य थशे ठीक छे आ आ आपने याद राखवू जोईये अने आपने जानिय逝ए के आराई पी आई एक फ़िं न तीपण आई एच क्रोस आपने आ कॉम्यूटेटर नों रिलेशन जोयो छे आ जनरल रिलेशन छे जे आपने जनरल विते जोया छे आपने आराई अने जे आराई अने पीजे ना एक्स्प्रेशन जोया छे ठिक छे ते डेल्टा आई जे छे ज्यारे आई अने जे समान होई त्यारे तेओ कॉम्यूनिकेट करशे नहीं अने ज्यारे आई अने ज्यारे आई अने ज्यारे असमान होई त्यारे तेओ आ चोकस इसामा कॉम्यूनिकेट करशे तो आ छे जे आपनी पासे अही छे तो आराई T J A J हशे आनो अर्थ आ याद राखो कारण के T I P I पर आधार राखे चे तेथी जो मारी पासे 1 P J होई तो मारी पासे 1 T J चे जे 0 यानी बराबर हशे ठीक चे तो 1 2 आबे नो उपयोग करीने equation 1 अनेबे नो उपयोग करीने आपने जे मिलविये चीए तो चालो आपने हमना आराई आ पोजीशन ओक्रेटर T A छे बराबर तो आराई T A T A ने T X T Y T Z तरीके लखी शकाए बराबर अने आराई मात्र T I साथेज कॉम्यूट करशे तेथी मारी पासे आराई T I A टाईम्स J T X जो हूँ लउं तो अने ही जो हूँ लूं तो मने मात्र आई राखवादो ठिक छे तो मारी पासे A T J A J तिके A के हशे लाद राखो के आ ओपरेटरों छे अने आपने तेने केप द्वारा दर्शाववानी जरूर छे तेथी आ एक आराई T I A J J J A आई सिवाई बिजू कई नथी ठिक छे मारी पासे A हशे अने आ जथो जे T I A T J A J नने टीके A के छे जे मने आ टर्म पाची आपशे ठिक छे सवाल मा आपणी पासे आ छे सवाल मा आपणी पासे छे के आपणी नकी करवू पडशे के आ ट्रांसलेशन हेठल आर नी एक्सपेक्टेशन बेल्यू के वीरीते बदला छे तो चालो आपणी हवे साई स्टेट मा सिस्टम ध्यानमा लईए तेथी साई ने सिस्टमनों स्टेट रहवादो अने हवे आपणे आ याद राखवू पडशे अही ए नौंधु अगत्यनू छे के ट्रांसलेशन ओपरेटर यूनिटरी छे ठिक छे आ एक वस्तु छे जे तमारे याद राखवी जोईए अने हवे जारे आपणे धारिये चीए के आपणे ट्रांसलेशन ओपरेटर लागो करिये चीए जे ट्रांसलेशन ओपरेटर ने लागो करी रहा चीए जे आपणे शूँ प्राप्त थाई चे तेथी आ टी डेगर ने ए ध्यान मालो आ ओपरेटर टी ए आराई चे तेथी आपणे आराई नी एकस्पेक्टेशन बेलियू शोधी रहा चीए जे आपणने शोधवानू कहवामा आवे चे परन्तु स्टेट पर आपणे ट्रांसलेशन ओपरेटर ने लागो करी रहा चीए तेथी जमणी बाजुए टी पर साई अने डाबी बाजुना साई पर टी डेगर कारण के टी ए टी डेगर बनशे साई टी डेगर ए आराई ती ए तेथी आपणे आनू मुल्यांकन करीशूं अहीं मैं जे कहिऊं ते छे हूं आराई ती ए कॉम्यूटेटर प्लस ती ए आराई नो उप्योग करीश हूं अहीं आना सब्स्टिट्यूट मा करीश आपणे जोयू के आना आ कॉम्यूटेटर शूं छे आनो कॉम्यूटेटर ए ती ए हतो बराबर तेथी कॉम्यूटेटर मने आ आपशे अने बिजी टर्म आ टर्म छे बराबर तो हूं अहीं थी आगळ शूं मेलवी शकूं आ बिजू कहीं नहीं पण। ती केप ए मने आराई मल्यों छे चेहूं खरेखर आगलनास तर्मा बहार लैशकुछूं हूं ते करीश ती केप ए आ प्रथम टर्म छे अने बिजी टर्म ती डेगर एई छे अने बारी पासे ए टी एई आराई टाइमस साई छे ठिक छे हवे आप बे टर्म्स हूं सरण बनाविश एई छे नमबर एई बहार लै शकाई छे ते एक नमबर छे ओपरेटर नथी माफ करशो ते थी ए हूं बहार खूब सारी रिते लै शकूँछूं अने मारी पासे टी डेगर टी छे जे मने मात्रा एक आप छे ठिक छे तो मारी पासे आ छे बराबर अने जारे आराई एपर ओपरेट थाए छे अने आ टर्म मने एक आप छे तो मने अहीं लखवादो ठिक छे ते थी आ स्टेट साई पर आरे नी एकस्पेक्टेशन वेल्यू छे अने जारे तमे ट्रांसलेशन ओपरेटर चलावो छो त्यारे ते रकम ए द्वारा स्थानांत रित्थाई रहूं छे ते थी अन्त मां आपने शू जो ये चीए ते ए शिफ्ट छे त्या ए द्वारा पोजीशन मां शिफ्ट छे ते थी पोजीशन ए द्वारा शिफ्ट थाई छे आम जारे एकस्पेक्टेशन वेल्यू आराई नी वेल्यू ए द्वारा स्थानांत रित थाई छे ज्यारे एक ट्रांसलेशन ओप्रेटर नू संचालन करे छे ते थी आर ए रकम द्वारा शिफ्ट थाई छे बराबर तो आर चोथो सवाल छे जे आपणे करयो पांचमा सवाल पर जैये पांचमो सवाल त्रण भागोने विभाजीत करवानों छे अने ते थोडो लाम्बो छे परंतु आ संबंधोने कम्यूटेशन संबंधोनी तपास करवी रस प्रद छे अने ब्लिस्प्लेस्मेंट ओपरेटर श्यू हशे अने बधी वस्तुओ अने लेक्चर ना छेलला भागमा आनी चर्चा करवामा आवी हती तेथी प्रथम भाग प्रथम भागमा तमने एक कोहिरंट स्टेट आपवामा आवे छे जे लेडर ओपरेटर ना आईजन स्टेट तरीके व्याख्याइत करवामा आवे छे अने तमने रिलेशन आपवामा आवे छे एथी कोईपण ओपरेटर अथवा कोईपण जटील नंबर आल्फा माटे तमने आपवामा आवे छे आल्फा is e raised to minus आल्फा स्क्वेर अपोन बे e raised to आल्फा a डेगर जेथी नानू a डेगर बराबर अने 0 फक्त ते याद करो अने आ ओपरेटर अथवा एनो नौर्मलाइज आईजन केट ए आल्फा तरीके आईजन वेल्यू जेथी जारे a पर कार्य थाए a डेगर अथवा ए ओपरेटर a ने आल्फा पर ओपरेट करवामा आवे त्यारे तमने आईजन वेल्यू a आल्फा मले छे थी आ तमारे याद राखवू पडशे हवे आगलनू पगलू एहशे के आपने व्याख्यायित करवू पडशे के आपने आ कोहिरंट स्टेट ना आधारे x x स्क्वेर पी पी स्क्वेर नी गणतरी करवी पडशे तेथी तेना माटे तमारे थोडूक बी जगणित करवानी जरूर छे थोड़ा संकेतों हूँ आपेश अने तमे कदाच ते संकेतों नो उप्योग आगल काम करवा माटे करी शको तो चालो आपने Dimension रहितनी Position अने Momentum Operator ने A प्लस A डेगर By 2 तरीके व्याख्यायत करिये अने P A Minus A डेगर By 2 Times I तेथी A एक Position Operator X अने Momentum Operator पीछे जे Operator A के जेमा आईजन वेल्यू आलफा होई छे तेना टर्म्स माँ व्याख्यायत करवा माँ आवे छे जारे तमे तेने आईजन के आलफा पर Operator करो छो त्यारे ठीक छे तो चालो एक अने P ने A अने A डेगर ना टर्म्स माँ फरी लखिए बराबर छे A अने A डेगर तो A अने A डेगर ना टर्म्स माँ श्यों हशे अने A डेगर कॉंप्लेक्स कॉंज्यूगेट छे तमे अहीं रिते जोई शको छो बराबर तो आपने जानिये छीए K सिंपल हार्मोनिक ओसिलेटर माटे आपणी पासे A रिलेशन X छे A बीजू कहीं नथी परंतू M ओमेगा अपोन बे A क्रोस A स्क्वेर रोट X कैपनी अंदर अने P A स्क्वेर रोट P कैपनी अंदर 1 अपोन बे H क्रोस ओमेगा M सिवाई बीजू कई नथी तो X अने नानो X आ रिलेशन माँ संबंधित छे ठीक तो आपने X ने dimensional S वेरियेबल ना टर्मस माँ व्याखित करेल छे तो आपने हवे याद राखवूं पढ़शे के P अने X अने P A आपनी नियमित अथवा सामान्य पोजिशन अने वोमेंटम ओपरेटर्स छे बराबर ते थी हवे एनू मुल्यांकन करवूं सरण छे के X नूँ छे या X छे जे नूँ आपने मुल्यांकन करीशूं X आपने A प्लस A डेगर वाई बे तरीके व्याखित करेव हतो तो पहला आपने X नूँ मुल्यांकन करीशूं पची एकस स्क्वेर नूँ मुल्यांकन करीशूं पची पी अने पची पी स्क्वेर तो केट आलफा पर x नी expectation value 1 by 2 बन शे मारी पासे a डेगर a छे तेथी हुँ a alpha plus alpha a डेगर alpha लखिश बराबर अने जारेत में आने ओपरेट कर शो त्यारे आमने आईजन value alpha आप शे आमने आईजन value alpha square alpha star आ शे तेथी मारी पासे alpha plus alpha star हशे अने आ नौर्मलाइज आईजन केट छे तेथी आ r i 4 मना छे हुँ तेने alpha ना real भाग तरीके लखी शकूँचू बराबर हवे age रिते तमे x square नू मुल्यांकन करो त्यारे तमने मलशे के जारे तमे आ उकेर्शो त्यारे तमारी पासे alpha नो real भाग हशे जेनू आपने मुल्यांकन कर्यूं ते square plus 1 4 हशे ते थी कृपा करीने आ तपासो जाते तपासो बराबर चे पची हूं लखीश के मारू पी शू छे आपने जोईूं के ओपरेटर पी आई ए माइन्स ए डेगर हतो ठीक छे अने मैं आ छोड़ी दिधूं परन्तु तमारे याद राखवूं जोई ये के जारे हेट होई त्यारे ते ओपरेटर नोटेशन होई छे तेथी मारी पासे आई बाई बे छे अने पच्छी मारी पासे आल्फा माइन्स आल्फा स्टार प्रकार नो एक शब्द हशे जे समकक्ष अथवा जे आल्फा नो इमेजिनरी भाग तरीके लखी शकाय छे ठीक छे तेज रिते तमे आनू मुल्यांकन करो अने तमे जोशो के तमे में मेडवो छो आल्फा स्क्वेर प्लस चतुर थांश नो इमेजिनरी भाग छे हवे पचीनू पगलू देल्टा एक्स डोट डेल्टा कैपिटल पी नी गणत्री करवानू रह शे डेल्टा एक्स डोट डेल्टा पी ए स्क्वेर रूट हशे तमे व्याख्या जानू छो आपने आबधानू मुल्यांकन कर्यूं छे अने जारे तमें सब्स्टिट्यूट कर्शो त्यारे आना जेवू कईक हशे हवे तमें Capital X औने Capital P ने Small x औने Small p ना टर्मस मां सब्स्टिट्यूट कर्शो आपनी पासे आछे बराबर तेथी जारे हूँ आने सब्स्टिट्यूट करू छू त्यारे मने ओप्रेटर नोटेशन नी जेम डेल्टा एक्स डोट डेल्टा पी मले छे मने खुबज स्पष्ट थवात दो तेथी आ रिलेशन बीजूं कहीं नथी परन्तु हाईजनबर्ग अंस्टंसी प्रिंसीपल डेल्टा एक्स डोट डेल्टा पी ए एच क्रोस बाई बेकरता ओचूं होवू जो ये ठीक छे बराबर तेथी आ कोहिरंट स्टेट नोंध कोहिरंट स्टेट आल्फा वास्तव मा हाईजनबर्ग अंस्टंसी प्रिंसीपल रिलेशन मा मिनीमम प्राप्त करे छे जे कैपिटल एक्स अने कैपिटल पी ना कारणे अंसर्टंटी प्रिंसीपल ना वेल्यू नी बराबर छे ते आपने जोयू छे बीजो भाग अथवा बी भाग बी भाग तमने एक्स्पोनेंशियल ई नी नी गणतरी करवा माटे कहवा मां आवे छे जो ए अने बी नो कॉम्यूटेटर एक कॉंस्टंट ने सम्वान होए तो तमारे बताववू पड़े के E raise to alpha A dagger E raise to minus Alpha star A dagger पासे E raise to alpha square by 2 E raise to alpha A belle minus alpha star A जेवा कैक रिलेशन छे तेथी आपनी पासे रिलेशन छे अने आपने बैकर होस्टोर्फ फोर्मूलानो उप्योग करवा जई रहा ची엔 तो आपनी पासे जे छे ते मने आही अने तरीके लखवा दो थिक छे अने तमारी पासे आ इक्वल टू ए रेज टू प्लस बी टाइम्स ए रेज टू ए बी कॉम्यूटेटर ओफ ए बी बाई बे छे तेथी आ संबंधों नो उप्योग करीने अने मैकर हॉसडोर्फ फोर्म्यूला ने लागू करीने आपणी पासे इ रेज टू आल्फा ए डेकर अने बी जो शब्द इ रेज टू आल्फा स्टार ए छे ठिक छे आ एक्स्प्रेशन हूँ आ परिणाम्नों उप्योग करीने आने फरीथी लखी शकू छूँ इ रेज टू हूँ आने आल्फा ए देगर तरीके लखी शकू ठिक छे आ टर्म माइन्स आल्फा स्टार ए तेथी में आ टाइम्स ए रेज टू आल्फा ए डेगर माइन्स ए आल्फा स्टार ए डिवाइड बाई बेनों उप्योग करेल छे अने आ ए डेगर आल्फा ए डेगर माइनस आल्फा स्टार ए हशे अने मारी पासे बहार आल्फा स्क्वेर होई शके छे अने ए डेगर अने ए अने ए डेगर नो पोम्यूटेटर एक छे तेथी मारी पासे आल्फा स्क्वेर बाई बे छे तेथी आजे आपने साबित कर्यूँ छे T ते मात्र एक पगलू छे बराबर आ संबंधो अन्य परिणामों साबित कर्वामा पण उप्योगी थशे तेथी हवे C भाग A छे के आपने displacement operator ना टर्मसमां coherent state ने फरीती लखी शकीए शूँ आपने ते करी शकीए छिए हवे चालो आपने displacement operator लखीए जे आपने coherent state ना टर्मसमां लखवानूँ छे तेथी आपनने आपवामा आवेली coherent state A छे के E raised to minus alpha square by B E raised to alpha A डेगर आ ते छे जे आपणने आपवामा आवियू छे अने याद राखो के आपणे जानिये छी ये केज जारे तमें कोईपण आंतरिक स्टेट 0 मां उच्छे दन ओपरेटर ओपरेट करो छो त्यारे तमने 0 प्राप्त थशे आना थी आगल ते नहीं जाए आ सीडी नो अंत छे ते हुँ आने फरी थी आल्फा स्क्वेर बाई बे टाइम्स ए रैस टू आल्फा ए डेगर तरीके लखी शकू छू हूँ आने इस्टार ए आई तरीके लखी शकू छू अने हुँ अम कोईफिशेंट वडे मल्टिप्लाइ करी शकू छू ते वान्धो नथी आपणे आनो उप आट पर्मनों समय अने मारी पासे एकस्प्रेशनमा पहले थी ज एक एक्स्पोनेंशियल मायनस अल्फा स्कवेर बाई बैज्चे ते थी मारी पासे आल्फा पर e raised to a, a डेगर, माइन्स, a स्टार, a हशे, अने आ, displacement operator नी व्याख्या छे, अने तेथी आपने साबित करी शक्ये के आ, coherent state छे, तेने displacement operator नी टर्म से लखी शकाई छे, अने तमारे आ भाग माँ बताववूं पढ़शे के displacement operator यूनित री छे, स्पष्ट पढ़े जोवा माँ आवे छे ते खुबज सरण छे, e raised to alpha a डेगर, माइनस alpha स्टार, a, अने d डेगर alpha a, e raised to alpha स्टार, a माइनस alpha, a डेगर थशे, बराबर, तेथी जारे हूँ डी alpha, d डेगर alpha d alpha लोग, तो यू डेगर यू ए, एक छे के ते यूनितरी ओपरेटर छे, ते खुबज सरण छे, तमे तेने हल करया वीनापण, जोई शकोचो, बराबर, तेथी आ exercise अने तमे तमारा लेक्चर मा थोड़ी वधू exercise करवानों प्रयास करो, अने तेने हल करो, अने जोओ के तमे ते सवालोंने हल करी शकोचो के जेनी चर्चा करवामा आवी हती, प्रयास अने झाले करो जाँ सकते हैंक्तरी तरमे मा थीनाव आ चर्चा करको के तमगे ख cable तुब और ऐस अने हल करता है, झाल झाल